यूपी पंचाय चुनाव में सीटो पर आरक्षन विवस्था पो लेकर हाई कोट की लखनव गेंच ने अपना फैसला सुना दिया है हाई कोट ने कहा कि साल 2015 को आधार मानते हुए सीटो पर आरक्षन लागु किया जाए इसके पूर्व योगी सरकार ने कहा कि वह साल 2015 को आधार मानकर आरक्षन विवस्था लागु करने के लिए तयार है इस पर न्याय मूर्ती रितुराज अवस्थी वन्याय मूर्ती मनीश माथूर की खंडबीट ने 25 मई तक यूपी पंचाय चुनाव संपन कराने के आधेश दिये हैं है कोट के फैसले से ये साफ हो गया है कि अखिलेश शरकार के दौर में बने स्टाशना देश की आधार पर 25 चुनाव के सीटों की आरक्षन की रूपरेखा तय की जाएगी ऐसे में साल 1995 के आधार पर योगी सरकार ने पंचायत सीटों के लिए आरक्षन की लिस्ट जारी की थी जिसके तहट ऐसी तमाम सीटें आरक्षन के दायरे में आ गई थी जो पिछले धाई डसक में आरक्षन में नहीं आई थी हाला कि कोट के आदेश के बाद अब दोबारा से सूबे की सीटों के आरक्षन की लिस्ट जारी होगी आई अब जानते हैं अगर आरक्षन आधार बनेगा तो आपकी सीट पर इसका क्या असर पड़ेगा और कैसे सियासी समिकर्म बदल जाएंगे दरसल हाई कोट के फैसले से अब यूपी की हर जिले की आरक्षन लिस्ट में बदला उते हैं चुकि पहले रोटेशन के आधार पर लिस्ट बनी थी लेकिन अब साल 2015 के सासना देश के आधार पर आरक्षन सूची में हर जिले में परिवर्तन होगा ऐसे में चुनाओ प्रचार की तैयारियों में लगे संभावित उमिद्वारों को गहरा जटका लगा है क्योंकि जहाँ सीट सामानी थी वहाँ की सीट अब बदल जाएगी वहीं जहाँ पर सीट आरक्षित थी वहाँ की सीट के सामानी होने की संभावना है आई जानते हैं कि अब आरक्षन कैसे लागू होगा आरक्षन के लिए आधार वश बदला है प्रक्रिया नहीं है इस चुनाओ रोटेशन या चक्रा नुक्रम आरक्षन का ही पालन किया जा रहा है इसमें इस प्रक्रिया में आज जो सीट जिस वर्थ के लिए आरक्षित है वो अगले चुनाओं में उस वर्थ के लिए आरक्षित नहीं होगी इसके लिए एक तैय रोटेशन है सबसे पहले SC-ST महिला के लिए सीट आरक्षित की जाती है इसके बाद SC-ST, OBC महिला और जनरल के लिए सीट आरक्षित होती है वही साल 2011 में हुई जंगर्णा के आधार पर आरक्षित तैय किया जाएगा ऐसे में अगर किसी ब्लॉक में 100 ग्राम पंचायते हैं और पिछले चुनाओं में वहाँ 27 सीटें पिछला वड के लिए आरक्षित थी अगले चुनाओं में 27 के आगे ग्राम पंचायतों की आबादी के घटती हुई आबादी के तौर पर प्रधान पद आरक्षित होंगे ऐसे में सभी सीटों के लिए यही आरक्षण लाग वोगा उधारं के तॉर पर साल 2015 में जिन पंचायतों में S.C. के लिए आरक्षण था उसे O.V.C. का आरक्षण तै किया जाएगा ऐसे ही जो पंचायत अब तक O.V.C. के लिए आरक्षित होती रही है उन्हें SC के लिए आरक्षित किया गया था इसके बाद जो बची बाकी पंचायतों को आबादी के घटते अनुपात में चक्रा अनुक्रम के अनुसार सामान वर्ग के लिए आरक्षित किया गया इसी को अधार मानते हुए 58,194 ग्राम पंचायत सीटें और 75 जिला पंचायतों में से 3051 जिला पंचायत वाट सदस के लिए आरक्षित किये गये थे लेकिन कोट के आदेश के बाद फिर से 2015 के लिहाज से सीटें टै होंगी ऐसे में जिनोंने पोस्टर और बैनर छपवा लिये थे उनकी दिलों की धड़कन बढ़ना लाजमी हो गया है वही हाई कोट के वैसले के बाद अब यूपी में 3 इस्तरी पंचायत चुनाओं को लेचर आरक्षित की नई लिस्ट आएगी यूपी की योगी सरकार ने इलाबाद के हाई कोट के लखनव खंडपीट के सामने आरक्षन में खामी की बाद सुईकार कर ली ऐसे में हाई कोट ने साल 2015 के आधार पर आरक्षन लागू कर पंचायत चुनाओं कराने का आदेश दिया है वहीं सरकार को 15 मई के बजाए 25 मई तक पंचायत चुनाओं पूरा करनाने का आदेश दिया गया है